नमस्ति बच्चों, बोलती बुक्स विद अंजली चानल पर आपका स्वागत है, इस वीडियो में बाल महाबारत कता का भागदो देवरत पढ़ेंगे, और इससे संबंदित प्रश्ण उत्तर के लिए लिक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आएए पढ़ना शुरू करते हैं भागदो देवरत, गंगा एक सुंदर यूर्ति का रूप धारण किये, नदी के टट पर खड़ी थी, उनके सौंदर और नव्योवन ने राजा शांतनु को मो लिया था, गंगा बोली, राजन आपकी पत्नी होना मुझे स्वीकार है, पर इससे पहले आपको मेरी शर्त मानने होंगी, क्या आप मानेंगे, राजा ने कहाँ अवश्य, राजा शांतनु ने गंगा की सारी शर्ते मानने और वचन दिया कि वह उनका पून रूप से पालन करेंगे, समय पाकर गंगा से शांतनु के कई तेजस्वे पुत्र हुए, परंतु गंगा ने उनको जीने न ही दिया, बच्चे के पैदा होते ही वह, उसे नदी की बहती हुई धारा में फेग देती थी, और फिर हस्ते मुस्कुराती, राजा शांतनु के महल में आ जाती थी अज्यास सुन्दरी के इस वहवार से राजा शांतनु चकित रहे जाते, उनके आश्यर और शोब का पारावार न रहता, शांतनु वचन दे चुके थे, इस कारण मन मसोस कर रहे जाते थे साथ बच्चो को गंगा ने इसी भाती नधी की धारा में बहा दिया, आठवा बच्चा पैदा हुआ, गंगा उसे भी लेकर नधी की तरफ जाने लगी, तो शांतनु से न रहा गया बोले, मा होकर अपने नाधान बच्चो को अकारण ही क्यों मार दिया करती हो, यह ग्रनत वहवाद, तुमें शुभा नहीं देता है राजा की बास सुनकर, गंगा मन ही मन मुस्कराई, परनतु पुरोध का अभिने करती होई बोली, राजन, क्या आप अपना वचन भूल गई है? मालूम होता है कि आपको पुद्र से ही मतलब है, मुझसे नहीं, आपको मेरी क्या परवा है? ठीक है, पर शर्ट के अनुसार मैं अब नहीं ठहर सकती, हाँ आपके इस पुत्र को मैं नदी में नहीं फेकूंगी, इस अंतिम बालोग को मैं कुछ दिन पालूंगी और फिर पुरुसकार के रूप में आपको सौप दूंगी यह कहकर गंगा बच्चे को साथ लेकर चली गई, यही बच्चा आगे चलकर भीश पिता मह के नाम से विख्यात हुआ गंगा के चले जाने से राजा शांतनू का मन विरक्त हो गया, उन्होंने भोग विलास से जी हटा लिया और राजकाज में मन लगाने लगे एक दिन राजा शिकार खेलते खेलते गंगा के तरड़ पर चले गए तो देखा किनारे पर खड़ा एक सुंदर और गठीला युवक गंगा की बहतीवी धारा पर बाण चला रहा था, बाणों की बौचार से गंगा की प्रचंड धारा इंतम रुखी हुई थी, यह द्रश्य देखकर शांतनू दंग रहे गए इतने में ही राजा के सामने स्वेम गंगा आकर उपस्थित हो गई, गंगा ने युवक को अपने पास बुलाया और राजा से बोली, राजन पहचाना मुझे और इस युवक को, यही आपका और मेरा आठवा पुद्र देव ब्रत है, महर्शी वशिष ने इसे शिक्षदी ही है, शास्त्र ग्यान में शुक्र चार और रण कोशन में पर्शुराम से ही इसका मुकाबला कर सकते हैं यह जितना कुशल योद्धा है उतना ही चतुर राजनित्य गिप ही है, आपका पुद्र मैं आपको सौप रही हूँ, अब ले जाए इसे अपने साथ गंगा ने देव रत का माथा चूमा और आशिरवाद देकर राजा के साथ उसे विदा कर दिया बाल महाभारत कथा का भाग दो समाप्त होता है, अगला भाग है भीश्न प्रतिक्या प्रशन उत्तर देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है विडियो देखने के लिए धन्यवाद, टेक के और बाई बाई